राम जन्मभूमि से जुड़ी पिछले कुछ दिनों में कई सारी कहानियाँ आप लोगों ने अब तक सुनी ली होंगी, लेकिन क्या आपने उस वानर की कहानी सुनी है जो babri masjid के गुंबद पे भी झंडा पकड़ के बैठ गया था? क्या है उस तस्वीर की सच्चाई, क्या कहानी है उसके साथ जुड़ी हुई, और क्यों कहा जाता है कि राम जन्मभूमि का जो संघर्ष था वो कभी भी हनुमान जी की छाया से बाहर नहीं गया? क्या है इसके पीछे की सच्चाई? इन सब चीजों के बारे में आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे। दरअसल महावीर हनुमान के बिना राम कथा पूरी नहीं होती। मर्यादा पुरुषोत्तम राम का तीनों लोकों में सबसे बड़ा यदि कोई भक्त है तो वो हनुमान जी को माना जाता है, और यही कारण है कि पृथ्वीलोक में हनुमान जी की पूजा होती रही है। ram mandir आंदोलन के 500 सालों के इतिहास में महाबली हनुमान की अदृश्य छाया से ये कभी मुक्त नहीं रहा। आज मैं आपको एक साथ ऐसी चार घटनाएँ बताने वाला हूँ जिसे जानकर आप भी यही कहेंगे कि स्वयं हनुमान जी ने उपस्थित होकर ram mandir निर्माण के लिए रास्ता दिखाने का, मार्गदर्शन करने का हमेशा ही काम किया। इंटरनेट के आर्काइव्स में जब हम जाते हैं तब आपको हनुमान मंदिर babri masjid से जुड़ी हुई एक तस्वीर ऐसी दिखती है जिसे देखकर लगता है कि बस हनुमान जी स्वयं उस दिन वहां पर आ गए थे। दरअसल ये तस्वीर 23 जुलाई उन्नीस सौ बयानवे की है और इसे प्रमोद पुष्करण ने क्लिक किया था। कार सेवकों की नृशंस हत्या के बाद में मंदिर के लिए कार सेवा निलंबित कर दी गई और जुलाई उन्नीस सौ बयानवे में शुरू की गई। हालाँकि कार सेवक अयोध्या पहुँच गए थे, लेकिन कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया था। उन्नीस सौ बयानवे की तस्वीर में babri masjid के केंद्रीय गुंबद पर बैठा बंदर है, जिसको कि इस तरीके से देखकर लग रहा है कि मानो खुद वानर राज ही आकर वहाँ बैठ गए। ये खास इसलिए हो जाता है क्योंकि उन्नीस सौ नब्बे में पहली बार कार सेवा में मस्जिद की गुंबद पर झंडा लिए एक बंदर की फोटो उस समय के सभी अखबारों में छपी थी। क्या ये वही बंदर था जो उन्नीस सौ नब्बे में गुंबद पर आया था? सबसे पहली बात तो निकल कर आती है कि जब उन्नीस सौ नब्बे में कार सेवा में भगवा झंडा लेकर गुंबद पर खुद एक बंदर चढ़ गया था। बात आती है तीस अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे की, जिसे भारत कभी नहीं भूलेगा। ram mandir आंदोलन के उस ऐतिहासिक दिन में विश्व हिंदू परिषद द्वारा आयोजित ram mandir कार सेवा को विफल करने के लिए तीस अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे को पीएसी के लगभग अट्ठाईस हजार कर्मियों को अयोध्या में तैनात किया गया था। सुरक्षा व्यवस्था ऐसी थी कि उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव ने दावा किया था कि अयोध्या में परिंदा भी पर नहीं मार सकता। विश्व हिंदू परिषद के संयुक्त महासचिव स्वामी विज्ञानंद ने कहा, कार सेवकों और सुरक्षा कर्मियों के बीच संघर्ष के बीच एक साधु जो बस चलाना जानता था, पुलिस बस की सीट पर कूद गया, जिसका इस्तेमाल कुछ कार सेवकों को हिरासत में लेने के लिए किया गया था। स्वामी विज्ञानंद ने इसके बारे में बताया था और कहा कि कार सेवकों ने सैकड़ों सुरक्षा कर्मियों का सामना किया और विवादित babri masjid की ओर बढ़ गए। उनमें से कुछ विवादित ढांचे के गुंबद पर चढ़कर भगवा ध्वज लहरा दिए। वहाँ तैनात सुरक्षाकर्मियों ने जल्द ही कार सेवकों पर लाठीचार्ज और गोलीबारी शुरू कर दी। स्वामी विज्ञानानंद कहते हैं कि सुरक्षाकर्मियों के हमले का सामना करते हुए कार सेवकों को शाम तक पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। अधिकारी चाहते थे कि गुंबद से भगवा झंडे को हटा दिया जाए, लेकिन उन्हें एक अनोखी कंडीशन का सामना करना पड़ा। दरअसल एक बंदर ने मस्जिद के मध्य गुंबद पर कब्जा कर लिया। पुलिस कर्मियों ने बंदर को Bhagwan hanuman के अवतार के रूप में देखा, जो ध्वज की रक्षा के लिए प्रकट हुए थे। स्वामी विज्ञानंद कहते हैं कि बंदर घंटों तक झंडे के पास बैठा रहा। देर रात बंदर के गुंबद से चले जाने के बाद तीन चार जवान गुंबद पर चढ़ गए और उसके बाद झंडे को हटाया गया।
दूसरा किस्सा नजर आता है babri masjid के गुंबद पर उन्नीस सौ बयानवे का, जब बंदर एक बार फिर से दिखाई दिया था। दरअसल जब तस्वीरों को खंगालना शुरू करते हैं तो एक और तस्वीर निकलकर सामने आती है और कहानी को और आगे बढ़ाती है। इस तस्वीर में babri masjid के केंद्रीय गुंबद पर फिर एक बार बंदर बैठा हुआ दिखता है। तस्वीर तेईस जुलाई उन्नीस सौ बयानवे की है और इसे प्रमोद पुष्करना ने क्लिक किया था। कार सेवकों की नृशंस हत्याओं के बाद मंदिर के लिए कार सेवा निलंबित कर दी गई और जुलाई उन्नीस सौ बयानवे में शुरू करी गई। हालाँकि कार सेवक अयोध्या पहुँच गए, लेकिन कार्यक्रम उस समय के लिए स्थगित कर दिया गया था। जब प्रमोद पुष्करना से पूछा गया कि उन्होंने तस्वीर क्यों खींची, तब उन्होंने बताया कि मुझे इस बात पर आश्चर्य हुआ कि जब सुरक्षा कर्मियों और बैरिकेड्स ने लोगों को विवादित जगह तक पहुँचने से रोक दिया था, तब एक बंदर आखिर गुंबद के शीर्ष तक पहुँच गया था। फोटो जर्नलिस्ट प्रमोद पुष्करना, जो कि अब करीब सतहत्तर साल के हो चुके हैं, वे कहते हैं कि उस दिन अयोध्या में लोग बंदर को हनुमान का अवतार कह रहे थे। पुष्करना बताते हैं कि अयोध्या में बहुत सारे प्रतिबंध थे। हम तस्वीर लेने के लिए इमारतों के पीछे छुप जाया करते थे और छतों पर चढ़ जाया करते थे। वह समय था जब अयोध्या आंदोलन पूरे जोरों पर था। वो उस समय को भी याद करते हैं जब पत्रकारों के एक समूह ने विहिप के तत्कालीन कार्यकारी अध्यक्ष अशोक सिंघल को खून से लथपथ हालत में बचाया और अस्पताल भी ले गए। कार सेवक पर पुलिस लाठीचार्ज में सिंघल बुरी तरह से घायल हुए थे। इसके बाद किस्सा निकल कर आता है मंदिर के दरवाजे खोलने की प्रेरणा जब बंदर नहीं दी थी। दरअसल अयोध्या मंदिर मामले में एक बंदर का संदर्भ उन्नीस सौ छियासी में ram mandir का ताला खुलवाने में भी रहा था। फैजाबाद जिले के तत्कालीन न्यायाधीश के एम पांडे ने अपने आत्मकथा में लिखा है कि एक फरवरी उन्नीस सौ छियासी को फैजाबाद जिला न्यायाधीश के रूप में उन्होंने जो फैसला दिया था उसके एक दैवीय शक्ति का हाथ था। इस आदेश में कहा गया था कि babri masjid के दरवाजे भक्तों के दर्शन के लिए खोले जाएँगे। पांडे लिखते हैं कि जिस दिन ताले खोलने के आदेश पारित किए गए थे, एक काला बंदर पूरे दिन कोर्ट रूम की छत पर, जिसमें कि सुनवाई चल रही थी, झंडा स्तंभ पकड़े बैठा हुआ था। अदालत का अंतिम आदेश सुनने के बाद मौजूद फैजाबाद और अयोध्या के हजारों लोगों ने उन्हें मूंगफली और विभिन्न फल की भी पेशकश करी थी। अजीब बात है कि उस बंदर ने किसी भी प्रसाद को नहीं छुआ और शाम चार चालीस बजे तक जब अंतिम आदेश पारित हुआ तो वहाँ से खुशहोता ही चला गया। पांडे लिखते हैं कि जिला मजिस्ट्रेट और एसएसपी मुझे मेरे बंगले तक ले गए। उस बंदर मेरे बंगले के बरामदे में मौजूद था। मैं उसे देखकर हैरान रह गया। मैंने बस उसे कोई देवी शक्ति मानते हुए प्रणाम किया और बाद में babri masjid के दरवाजे खोलने के के एम पांडे के आदेश को हाईकोर्ट ने पलट दिया था। ये एक लंबी कानूनी प्रक्रिया का हिस्सा था जो कि अठारह सौ अंठावन में निहंग सिखों द्वारा विवादित मस्जिद में घुसकर हवन करने के बाद एक एफआईआर के साथ शुरू हुआ था। एक और मामला जो निकलकर सामने आता है उसमें बंदर और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बीच में एक संदर्भ नजर आता है। दरअसल वरिष्ठ वकील और पूर्व अटॉर्नी जनरल के पारसरन ने, जिन्होंने कि रामलला विराजमान के मामले में सफलतापूर्वक बहस करी थी, इन्होंने भी राम जन्मभूमि मामले के संदर्भ में एक वीडियो में बंदरों के बारे में बात करी थी।
सुप्रीम कोर्ट की पाँच न्यायाधीशों की पीठ ने 9 नवंबर 2019 को ऐतिहासिक फैसला सुनाया था, जिसमें कि ram mandir के निर्माण के लिए दो दशमलव सात सात एकड़ जमीन राम जन्मभूमि ट्रस्ट को सौंपने का आदेश दिया गया था। के परासरन ने कहा कि फैसला शनिवार को सुनाया गया और अगले सोमवार को दिल्ली में उनके आवास की छत पर तीस चालीस बंदर कहीं से आ गए। परासरन लिखते हैं कि मैं दूसरी मंजिल पर खुली छत पर था, लगभग तीस से चालीस बंदर आए। परासरन कहते हैं कि इतने सारे बंदरों की कल्पना नहीं कर सकते, और वो भी रात को आठ पैंतालीस पर, जब आमतौर पर बंदर अपने ठिकानों पर चले जाते हैं। परासरन कहते हैं और वे खुद भी लिखते हैं कि वो लोग काफी खेल रहे थे, कूद रहे थे, लात मार रहे थे। भगवान राम ने इनकी देखभाल करी और उनहत्तर सालों तक उन्होंने इसका इंतजार भी किया था। जाहिर सी बात है, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद से कई सारी ऐसी दुर्लभ कहानियां एक से बाद निकल कर, एक के बाद एक निकल कर सामने आ रही हैं। लेकिन बात यही है कि आखिर इन कहानियों में आप किसको ढूंढते हैं? आप क्या भगवान के अस्तित्व को ढूंढते हैं या अपने विश्वास को खोजते हैं? मेरे सुनिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।